नरेंद्र मोदी कटिन फैसले लेने से कतराते नहीं ठोड़े समय पहले उन्होंने पाकिस्तान को साफ शब्दों में बॉर्णिंग दी थी कि सुधर जाओ वरना जिस भाषा में समझते हो उसी में जवाब देंगे पाकिस्तान को उसी की भाषा में जवाब देना चाहिए पाकिस्तान जो भाषा में समझे समझाना के लेकिन पाकिस्तान ने अपनी आतन की हरकते चालू रखी फिर क्या हुआ हम सबको पता है उसके बाद नंबर आया काले धन वालों का पहले रेक्वेस्ट की फिर चेताव नी दी लेकिन नहीं सबको लगता था कि पिछली सरकारों की तरह ये तो बस बाते हैं पर आठ नवंबर को जब देश में काले धन पर सर्जिकल स्ट्राइक हुए तब देश के सभी काले भंडारों में आग लग गई आठ नवंबर 2016 की रातरी को 12 बजे से वर्तमान में जारी 500 रुपए और 1000 रुपए के करंसी नौट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे और तरीका भी क्या कमाल था एक तीर और तीन निशाने आतंगवाद ब्रश्टाचार और नकली नोटों का कारोबार करने वाले सब पर सीधा अटैक ज़रा सोचिए इस देश में कभी कोई राजनेता ब्रश्टाचार और काले धन के खिलाफ ऐसी कड़ी कारेवाई कर सकता है तो जरा सोचिए ऐसे फैसले वही नेता ले सकते हैं जो खुद करप ना हो जैसे की मोदी जी जो खुद जमीन से जुड़े हुए हो जो खुद नीती के साफ हो जैसे की मोदी जी जिसे काले धन के जमाखोनों की नहीं गरीबों की चिंता हो जो खुद कॉक्टेल सरकल का मेंबर ना हो जैसे की मोदी जी जिसे दामाद, साडू, भाई, भतीजा या किसी भी रिष्टेदार के ऐसे हित की रक्षा करने की नहीं या किसी को भी बचाने की जरूरत नहीं जैसे की मोदी जी जरा सोची मोधी जी प्रधान मंत्री बने तब से कैसे इस सोच पर अमल उन्होंने शुरू कर दिया था उन्होंने पहले गरीबों के खाते खुलवाए फिर उन्हें आधार कार्ट से लिंक किया उनके हक के सारी लाग उनके ही बैंक अकाउंट में पहुँचाना शुरू किया और पांचसो हजार की पुरानी करणसी बंद करने का निर्न नहीं लिया इस पैसले से देश को आतंगवाद और अपराज से कमजोर बनाने वाले खुद कमजोर बनेंगे गरीब और मिल्ल क्लास बनेंगे ताकतवर क्योंकि उनकी पहुँच से बारवाली चीजे जैसे कि जरा सोचिए मोदी जी के इस पैसले से जो खुश नहीं है उन्हें आप क्या कहेंगे